नमस्कार दोस्तों, मैं Dr C P Shakya आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे you tube channel में। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे उन पांच चीज़ों को जिनको डेंगू के दौरान अवश्य खाना चाहिए ताकि प्लेटलेट्स काउंट्स को बढ़ाया जा सके। दोस्तों, डेंगू के दौरान जब प्लेटलेट्स काउंट्स की संख्या तेज़ी से गिरने लगती है तो लोग ढेर सारे उपाय करते हैं कि और ये सोचते हैं कि इस कंडीशन में क्या खाएं और क्या ना खाएं। तो आज का वीडियो इसी संबंध में हम डिटेल से बात करेंगे कि हम क्या खाएं और क्या ना खाएं। तो सबसे पहले हम डेंगू के बारे में एक संक्षिप्त परिचय समझ लेते हैं कि डेंगू एक वायरस जनित एक बुखार है जो कि वायरस के कारण होता है और एडिज मच्छर के काटने से फैलता है। जब भी कोई एडिज मच्छर जो कि इन्फेक्टेड होता है किसी स्वस्थ व्यक्ति को काटता है तो उसको भी डेंगू बुखार आने लगता है और उसके बाद उसमें बहुत ही हाई ग्रेड फीवर डेवलप होता है, काफ़ी तेज़ बुखार आता है, शरीर में दर्द होता है, मांसपेशियों में दर्द होता है, हड्डियों में दर्द होता है, जॉइंट्स में दर्द होता है। इसके साथ ही स्किन पर रैशेस देखने को मिल सकते हैं, आंखों में जो पूरा यानी कि आंखों में दर्द होता है, इसमें यानी कि जी मिचला सकता है, उल्टियाँ भी हो सकती हैं और पेट में दर्द भी हो सकता है। और कभी-कभी जब प्लेटलेट काउंट बहुत ज़्यादा गिर जाता है, यानी कि 5000, 10,000, 15,000 के रेंज में जब प्लेटलेट्स की संख्या आ जाती है तो ब्लीडिंग का भी खतरा पैदा हो जाता है और कई बार नाक से ब्लीडिंग हो सकती है, मुंह से ब्लीडिंग हो सकती है, आपकी पेशाब में ब्लड आ सकता है, आपके स्टूल में ब्लड हो सकता है और इंटरनल ब्लीडिंग भी हो सकती है। और ये ब्लीडिंग कई बार जानलेवा भी साबित होती है। इसीलिए आपके डॉक्टर डेंगू के दौरान आपको कंप्लीट रेस्ट की सलाह देने के साथ-साथ ऐसे यानी कि भोज्य पदार्थ आपको रिकमेंड करते हैं खाने के लिए ताकि प्लेटलेट्स काउंट की संख्या को बढ़ाया जा सके। दोस्तों, ये ध्यान रखना है क्योंकि डेंगू के दौरान जब प्लेटलेट काउंट की संख्या कम होती है तो लोग ढेर सारी चीज़ें खाने लगते हैं, लेकिन आपको इसकी सटीक जानकारी होना बहुत ही अत्यंत आवश्यक है क्योंकि यदि आप कुछ भी चीज़ खाएंगे, उल्टा सीधा कुछ भी खाएंगे तो इससे फ़ायदे की जगह आपको नुकसान होने की संभावना बढ़ सकती है। तो इसीलिए इस सटीक जानकारी के साथ में हम आपको बताते हैं कि आप पपीते का फल अवश्य खाएं, क्योंकि पपीते का फल डेंगू के दौरान न केवल प्लेटलेट काउंट्स की संख्या को बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है, साथ ही आपके पाचन तंत्र को भी मजबूत करता है। और इसमें यानी कि पेपिन और काइमोपेपिन नामक एंजाइम्स होते हैं जो कि आपकी पाचन शक्ति को मजबूत करते हैं और डब्ल्यूबीसी संख्या और प्लेटलेट काउंट्स की संख्या को बढ़ाते हैं। इसको आप फल के तौर पर भी ले सकते हैं और आप कच्चे पपीते की सब्जी भी आप ले सकते हैं और पपीते के पत्ते का रस भी आप ले सकते हैं। नेक्स्ट है कीवी फ्रूट। डेंगू के दौरान प्लेटलेट्स काउंट की संख्या को बढ़ाने के लिए आपको कीवी फ्रूट अवश्य लेना चाहिए, क्योंकि कीवी फ्रूट में यानी कि एंटीऑक्सीडेंट्स।
और विटामिन्स इसमें भरपूर मात्रा में होते हैं जो कि आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं और प्लेटलेट काउंट्स को भी बढ़ाते हैं। नेक्स्ट है हमारा अनार। अनार आपको अपनी डाइट में अवश्य शामिल करना चाहिए यदि आपको डेंगू हुआ है, क्योंकि अनार में यानी कि भरपूर मात्रा में आयरन होता है, एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, विटामिन्स होते हैं, जो कि आपको न केवल रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं बल्कि आपकी रेड ब्लड सेल्स को भी बढ़ाते हैं, हीमोग्लोबिन को बढ़ाते हैं। नेक्स्ट में हम बात करें तो पालक। पालक बहुत ही यानी कि प्लेटलेट काउंट्स को बढ़ाने के लिए बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि इसमें विटामिन के की भरपूर मात्रा होती है जो कि काउंट्स को बढ़ाने में मदद करती है। साथ ही इसमें फॉलिक एसिड या फॉलिट यानी कि काफ़ी प्रचुर मात्रा में होता है जो कि रेड ब्लड सेल्स की संख्या को बढ़ाता है और इसी के साथ में ये आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी मजबूत करता है। नेक्स्ट में हम देखें तो नारियल का पानी। नारियल का पानी यानी कि डेंगू के पेशेंट को अवश्य यानी कि पीना चाहिए, क्योंकि इससे एक तो हम डिहाइड्रेशन की समस्या से बच जाते हैं, अर्थात आपकी बॉडी में यानी कि फ्लूइड्स जो है वो मेंटेन रहता है। इसके साथ ही ये जो नारियल का पानी है वो एंटीऑक्सीडेंट्स, कई पोषक तत्व, अमीनो एसिड्स, एंजाइम्स और विटामिन्स का स्रोत होता है जो कि आपके शरीर की कमजोरी को भी दूर करता है। इसके साथ ही दोस्तों मैं कहना चाहूँगा कि ओरल फ्लूइड्स आपको खूब लेने चाहिए, जैसे कि आपको आर ओ आर एस का घोल आप ले सकते हैं, आपको प्रचुर मात्रा में पानी पीना चाहिए, आप उबला हुआ पानी पी सकते हैं ताकि कोई भी इन्फेक्शन आपकी बॉडी में ना पहुंच सके। इसके साथ में हमें इस बात का ध्यान रखें कि जो भी भोजन हम खा रहे हैं वो भोजन सुपाच्य होना चाहिए, इजीली डाइजेस्टेबल होना चाहिए। यदि आप ऐसा खाना खाते हो जो कि पचाने में बहुत दिक्कत पैदा करता है या बहुत मेहनत लगती है तो आपके पेट में दर्द हो सकता है, आपको यानी कि पाचन तंत्र आपका खराब हो सकता है। इसीलिए हमें ऐसे भोज्य पदार्थों से बचना चाहिए। तो हमें क्या नहीं खाना चाहिए इसके संबंध में हम बात करें तो आपको तला भुना जो भी ऑयली स्पाइसी जो फूड है वो नहीं खाना चाहिए आपको। कई पेशेंट्स कहते हैं कि इस दौरान हम मीट खा सकते हैं कि नहीं खा सकते हैं, तो मैं कहूँगा स्पष्ट तरीके से मैं मना करूँगा कि आप जो है कम से कम दो हफ्ते तक कोई भी नॉनवेज आप ना खाएं, चाहे वो अंडे हो, मीट हो, चिकन हो। इसके साथ ही आप यानी कि जो कैफीन वाले जो ड्रिंक्स हैं कह सकते हो, यानी कि लाइक जैसे आपकी चाय है, कॉफ़ी है, सोडा है या कार्बोनेटेड ड्रिंक्स हैं, वो भी आप कम्प्लीटली इनको आप अवॉइड करें, क्योंकि इससे डिहाइड्रेशन की समस्या हो सकती है जो कि डेंगू में बहुत ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकती है। इसके साथ ही आप फास्ट फूड और जंक फूड भी ना लें। तो इस प्रकार मैं अंत में यही कहना चाहूँगा कि आप सुपाच्य भोजन लें जो पोषक तत्वों से भरपूर हो, आप जूसेस लें, आप खूब पानी पिएं, हाइड्रेटेड रहें और कम्प्लीटली आप रेस्ट लें। ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत लाभकारी सिद्ध होगा। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें।